फेसबुक पे आपने ऐसा कुछ देखा होगा जो कि बहुत इंटरेस्टिंग है। तो मैं वापस कहता हूं, फेसबुक पर आपने ये स्लाइड देखा होगा या ये पोस्ट देखा होगा, Jesus in Old Testament, Jesus in New Testament as a word of God. अब मैं आपको बताता हूं कि ये इतना जबरदस्त है कि आपके होश उड़ने वाले हैं। Are you ready for this? मैं कोशिश करता हूं कि 15-20 मिनट में आपको यह समझा सकूं, मेरी कोशिश होगी। और साथ ही साथ मैं प्रार्थना भी में भी आपको यह बात बताते जाऊंगा कि प्रभु मुझे वो शब्द और वो तरीका और वो एंगल फिट करने के लिए बुद्धि दे, क्योंकि ये अभी तक मसीह जगत में या खास करके हिंदी भाषाओं के क्षेत्र में ऐसा एंगल अभी तक किसी ने नहीं दिया, क्योंकि मैंने तो नहीं सुना अभी तक और ना ही कहीं यूट्यूब पे फेसबुक पे देखा। मैं गलत भी हो सकता हूं, लेकिन ये आपके होश उड़ा देगा। तो मैं फिर से पढ़ने जा रहा हूं, Jesus in Old Testament, Jesus in New Testament as a word of God, मतलब परमेश्वर का वचन के रूप में। मैं फिर पूछ रहा हूं, are you ready for this? आइए देखते हैं यूहन्ना की किताब एक का अठारह। परमेश्वर को किसी ने कभी नहीं देखा, इकलौता पुत्र जो पिता की गोद में है उसी ने उसे, मतलब परमेश्वर पिता को प्रकट किया है। इंग्लिश में लिखा है, no man hath seen God yet at any time, the only begotten Son which is in in the bosom of the Father, bosom of the Father, and hath declared him.
At any time. Boss, bosom of the Father, he had declared.
यह है आपका किंग जेम्स वर्जन। मैं इसको फिर से चाहूंगा कि पढ़ें। परमेश्वर को किसी ने कभी नहीं देखा, एक लौता पुत्र जो पिता की गोद में, उसी ने उसे प्रकट किया है। No man hath seen God at any time, the only begotten Son which is in the bosom of Father, bosom of Father, he had declared him. एक ट्रांसलेशन ये भी कहता है रिवील्ड हिम, एक ट्रांसलेशन ये भी कहता है मेड हिम नोन, दूसरों से पहचान कराए। तो इसको, इसको आपको समझना होगा। लिखा है कि परमेश्वर को कभी किसी ने नहीं देखा, ये बात सच है। मैं इसकी शुरुआत में आपको बता चुका था कि परमेश्वर को कभी किसी ने नहीं देखा, लेकिन यह गलत भी है। एक तरफा सच है, एक तरफ का सच भी नहीं है। कैसे? क्योंकि परमेश्वर को कभी किसी ने नहीं देखा, यह सच है, लेकिन जिसको नहीं देखा उस परमेश्वर को अगर किसी ने प्रकट किया है तो वो सिर्फ और सिर्फ यीशु है।
इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि परमेश्वर को अगर किसी को देखना है तो वो यीशु के द्वारा ही देख पाएगा, और जब तक यीशु प्रकट नहीं करेगा तब तक कोई भी परमेश्वर को देख नहीं सकता। और यही वजह है कि जब फिलिप ने पूछा मुझे पिता दिखा दे, अ, यूहन्ना की किताब चौदह अध्याय में मुझे पिता दिखा दे, तो यीशु ने क्या कहा? वचन आठ में, अगर मैं गलत नहीं हूं, कहता है कि जिसने मुझे देखा है उसने पिता को देखा है। तो इस वचन को आपने अभी तक कैसे पढ़ा मुझे नहीं पता, लेकिन इस वचन को परमेश्वर की आत्मा की मदद से आज आपको एक ऐसा एंगल दे रहा हूं जो कि फिर से पढ़ दे रहा हूं। कहता है कि उसी ने उसे प्रकट किया, उसी ने, इसका मतलब है कि यीशु ने परमेश्वर पिता को प्रकट किया है, और जब तक अगर पिता परमेश्वर यीशु मसीह प्रकट नहीं करेगा कोई पिता को नहीं समझ पाएगा। तो जिसके चलते Jesus declared him, revealed him, made him known to the nations. Jesus declared him, revealed him, made him known to the nations. इसका मतलब क्या है? इज़राइल के राष्ट्रों को अगर किसी ने बताया ये तुम्हारा परमेश्वर है, अब्राहम का परमेश्वर, इसहाक का परमेश्वर, याकूब का परमेश्वर, या उसके आगे के भी जनरेशन को अगर यीशु ने नहीं बताया होता, किसी को नहीं पता चलता कि परमेश्वर है कौन। तब जाकर यह वचन कहता है कि उसी ने उसे प्रकट किया है। ना यहां तक ठीक है दोस्तों। अब एक ऐसा वचन जिसको आपने कई बार पढ़ा है, लेकिन उसमें से आज एक चीज आपके बीच में रख रहा हूं। मेरी रिक्वेस्ट है कि जितने मुस्लिम्स हैं जो खास करके Bible पे डिबेट करते हैं, खास करके इस वचन पे डिबेट करते हैं, अहमद शेख जो कि एक वक्त में बहुत बोलता था, मर चुके हैं वो, लेकिन उसका चेला जाकिर नाइक या उसके कई डिसाइपल्स इस एक वचन को लेकर बहुत गड़बड़ किए हैं। आज मेरी कोशिश है कि मैं आपको इसका दूध का दूध और पानी का पानी कर रहा हूं। तो मैं चाहता हूं कि सबसे पहले इस वचन को बहुत ठहराव के साथ एक एक लाइन को इसको हम पढ़ेंगे। लिखा है कि आदि में वचन था, वचन परमेश्वर के साथ था और वचन परमेश्वर था। वचन दो, यही आदि में परमेश्वर के साथ था। तो क्वेश्चन उठता है कि आदि में, फ्रॉम the beginning, परमेश्वर के साथ कौन था? वचन। लिखा है कि आदि में वचन था, वचन परमेश्वर के साथ था और वचन परमेश्वर था। वचन परमेश्वर था, वर्ड वाज गॉड। यही आदि में परमेश्वर के साथ था। अब इसका पैरेलल देख लीजिएगा, इब्रानियों एक का एक से दो तक में <clears throat> लिखा है कि पूर्व युग में परमेश्वर ने बाप दादाओं से थोड़ा थोड़ा करके और भांति भांति से भविष्यवक्ताओं के द्वारा बातें की।
इसका मतलब क्या है? पूर्व युग में इस वचन ने बात किया था। मैं रिपीट कर रहा हूं कि पूर्व युग में इस वचन ने बात किया था, थोड़ा थोड़ा करके और भांति भांति से भविष्यवक्ताओं के द्वारा बातें करा। अब आपको पता है कि जिसने आदि में बात किया था, शुरुआत में बात किया था, वचन दो को पढ़ो, इसको नहीं रखा है क्या मैंने? इब्रानियों एक का दो, इब्रानियों एक का दो पढ़ो जल्दी से, जल्दी निकालिए। वचन एक और इब्रानियों वचन एक और दो, चैप्टर वन, वन एंड टू पढ़िए। वचन दो,
इन दिनों के अंत में हमसे पुत्र के द्वारा बातें की।
एक सेकंड रिपीट करो उसको,
इन दिनों के अंत में हमसे पुत्र के द्वारा बातें की।
बस कंप्लीट करो उसको, रोको उसको, नीचे आओ।
इन दिनों के अंत में इन दिनों के अंत में हमसे पुत्र के द्वारा बातें की।
हाँ हाँ, ये खत्म करना है सर। <laughs> यू सी, तो इसका मतलब है कि वचन एक कहता है, यूहन्ना एक एक, आदि में वचन था, वचन परमेश्वर के साथ था, वचन परमेश्वर था। लेकिन दो क्या कहता है? यही आदि में परमेश्वर के साथ था। इसका मतलब है कि वचन आदि में परमेश्वर के साथ था। इब्रानियों एक का दो क्या कहता है? पूर्व युग में परमेश्वर ने बाप दादाओं से थोड़ा थोड़ा करके भांति भांति से भविष्यवक्ताओं के द्वारा बात करके अंत के दिनों में अपने पुत्र के द्वारा हमसे बातें की। तो इसका मतलब है कि बातें की, ऊपर लिखा है बातें की, बातें करता रहा। पूर्व युग में भविष्यवक्ताओं के द्वारा बातें करता रहा, अंत में पुत्र, अंत के दिनों में पुत्र के द्वारा बातें की। अब प्रश्न उठता है कि जो आदि में वचन था वो वचन New Testament में क्या हो गया? क्या आप, क्या आपने कभी गौर किया? ध्यान से सुनो, जिसको इसने लिखा था और जब शास्त्री फरीसी उसको पढ़ते थे और यूहन्ना जब इसको बोल रहा था तब तक सब कुछ ठीक था। उनको लगा कि ठीक है, ये बिल्कुल सच बोल रहे हैं, आदि में वचन था, सही बात है, वचन आदि से था, ये भी सही बात है। पूर्व युग में परमेश्वर ने बाप दादाओं से बात करी, यहां तक भी ठीक है। लेकिन जैसे ही यूहन्ना एक कदम आगे बढ़ा और उसने वचन चौदह बोल दिया, लिखा है कि वचन देहधारी हुआ, अनुग्रह और सच्चाई से परिपूर्ण होकर हमारे बीच में डेरा किया और हमने उसकी ऐसी महिमा देखी जैसे पिता के इकलौते की महिमा। तो किसकी महिमा देखी? वचन की। किसकी महिमा? किसके महिमा के साथ में वचन की महिमा की तुलना की जा रही है? परमेश्वर के महिमा की तुलना किसके साथ की जा रही है? वचन की। तो आदि में क्या था? वचन। वचन क्या करता था? बाप दादाओं से बात करता था। वचन किसके साथ था? यहोवा के साथ में था। लेकिन उसके बाद में अंत के दिनों में परमेश्वर ने किसके द्वारा बातें करना शुरू करी? बेटे के द्वारा। वो बेटा क्या हो गया? ओके, इसको यहां रखा है मैंने। <laughs> वो बेटा क्या हो गया?
वो बेटा देहदारी हो गया। तो लिखा है कि इन दिनों के अंत में हमसे पुत्र के द्वारा बातें की, जिससे उसने सारी वस्तुओं का वारिस ठहराया और उसी के द्वारा जल से सारी सृष्टि रची। इसका मतलब है कि जो पहला वचन था, ओके, आपको बहुत ध्यान से सुनना होगा, जो पहला वचन था तो वचन बाप दादाओं से बात करता था, लेकिन जब वही वचन देहदारी हो गया तो वही वचन अब हमसे बात कर रहा है। ओके <laughs> आप समझे कि नहीं समझे? यहां पे वचन को फ्लैश नहीं है, यहां पे वचन को बॉडी नहीं है, यहां वचन पृथ्वी पे नहीं आया, इसलिए बाप दादाओं से बात कर रहा था, लेकिन वचन चौदह में उसको फ्लैश आ गया, उसको एक बॉडी दी गई, उसको यीशु कहा गया। लिखा है कि वो अब हमसे बात कर रहा है। तुम लोग समझे? वचन को पहले क्या नहीं था? बॉडी नहीं था, वो आदि से था। किससे बात करता था? बाप दादाओं से, विदाउट बॉडी, विदाउट शेप बात करता था, कोई देखता नहीं था, जिसकी मर्जी होती थी उसको दिखाता था, वो बात अलग है। लेकिन वचन चौदह क्या कहता है? देहधारी हो गया। कौन देहधारी हो गया? वचन।
वचन।
यहां पे कितने लोग समझ रहे हैं? वचन देहधारी हो गया और लिखा है कि हमारे बीच में डेरा किया। और फिर इब्रानियों दो क्या कहता है? एक का दो क्या कहता है? अंत के दिनों में पुत्र के द्वारा बातें की। तो वचन कौन है? पुत्र। पुत्र कौन था पहले? वचन। अब इसका प्रूफ दे दूं, ये चित्र देख लो पहला। क्या यीशु ने अब्राहम से कभी बात की थी? Question mark. वाह, मैं वापस कहता हूं आपको मजा आने वाला है। गेट रेडी, अगर थोड़ा टाइम होता तो होने दो। उत्पत्ति पंद्रह का एक निकालिए। उत्पत्ति पंद्रह का एक लिखा है कि इन बातों के पश्चात, पढ़िए, यहोवा का ये वचन,
दर्शन में अब्राम के पास पहुंचा।
रिपीट पूरा।
इन बातों के पश्चात यहोवा का यह वचन दर्शन में अब्राम के पास पहुंचा।
ओके, तो दर्शन कौन दे रहा है?
यहोवा।
दर्शन कौन दे रहा है? वचन।
वचन।
<laughs> ऐसी गलती यहां मत करिए, इसलिए फोकस। मैं इतना पीछे से आप लोगों को क्या समझा रहा हूं कि वचन क्या हो गया, फ्लैश में आ गया। तो यहां पे बिल्कुल साफ लिखा है कि दर्शन कौन दे रहा है?
वचन।
वचन। इसलिए इतना बड़ा सा लिखा है। मैं चाहता हूं कि आप लोग ये बात को प्लीज कनेक्ट करो, इसलिए बहुत जरूरी है। लिखा है इन बातों के पश्चात यहोवा का ये वचन दर्शन में अब्राहम के पास पहुंचा। तो मैं फिर पूछूंगा कि अब्राहम को दर्शन किसने दिया?
वचन।
वचन। क्या वचन दर्शन दे सकता है?
<laughs> अगर ये क्वेश्चन पूछा जाए क्या वचन दर्शन दे सकता है? ऑफ कोर्स दे सकता है। क्यों डैनियल भाई? क्योंकि वचन अगर देहधारी हो सकता है, Old Testament में पुरुष बन सकता है, वही वचन Old Testament में एंजल ऑफ द लॉर्ड बन सकता है, अ, लोगों को दिखाई दे सकता है बर्निंग बुश में। तो यहाँ पे वचन के द्वारा परमेश्वर कहता है कि मेरा वचन तेरे को दर्शन दे रहा है। किसको? अब्राहम को। इसलिए मैंने एरो किया कि वचन पहुंचा, अब्राहम के पास पहुंचा। कौन पहुंचा? वचन पहुंचा। लिखा है कि वचन पहुंचा कि हे अब्राहम मत डर, तेरी ढाल और तेरा अत्यंत बड़ा फल मैं हूं। ये मैं हूं का कॉन्सेप्ट आपको पता होगा। ये हर जगह यीशु भी बोलते थे और हर जगह परमेश्वर भी बोलते, मैं हूं, मैं हूं, मैं हूं, I am, मैं हूं, I am. सी, तो मैं फिर पूछूंगा दर्शन कौन दे रहा है?
वचन।
सी, अब आगे पढ़ते हैं, इंग्लिश में भी पढ़ लेते हैं। After these,
After these things, the word of the Lord came unto Abram in a vision.
तो who came?
Word of the Lord.
Word. यही तो समझा रहा था। <clears throat> सही है, आगे पढ़ो। सही, fear not,
Saying, Fear not, Abram, I am the shield and,
I am, मैं हूं, I am the shield and the.
and thy exceeding great reward.
तो इसका मतलब यह हुआ कि अब्राहम के पास में जो आया वो वचन आया। इसलिए फिर से आपको जल्दी से याद दिला देता हूं, आदि में वचन था, वचन परमेश्वर के साथ था, वचन परमेश्वर था, यही आदि में परमेश्वर के साथ था। और फिर एक क्या कहता है, पूर्व युग में परमेश्वर ने बाप दादाओं से थोड़ा थोड़ा करके भांति भांति से बात करके अब पुत्र के द्वारा बातें किया। तो इसका मतलब है कि पुत्र वचन के फॉर्म में, द Word of god के फॉर्म में लोगों से बात करता था। और इसका प्रूफ क्या है? ये वाला। अब आगे पढ़ते हैं वचन दो। अब्राहम ने कहा,
अब्राम ने कहा, हे प्रभु यहोवा, मैं तो निर्वंश हूँ और
मैं तो निर्वंश, मतलब अच्छा नहीं है, मेरे घर का वारिस ये दमिश्क एलियाजर होगा। आगे सो, हाँ, तो ब-, किससे बात कर रहा था?
सो तू मुझे क्या देगा?
दर्शन किसने दिया? Word of god ने। बात किसको कह रहा है अभी? हे प्रभु यहोवा। आगे सुनते हैं वचन तीन।
और अब्राम ने कहा, मुझे मुझे तो तूने वंश नहीं दिया, और क्या देखता हूँ कि मेरे घर में उत्पन्न हुआ एक जन मेरा वारिस होगा।
आगे
तब यहोवा का यह वचन
एक सेकेंड, यहोवा का ये वचन उसके पास पहुंचा, तो वचन पहुंचा या यहोवा पहुंचा?
वचन।
एग्जैक्टली। क्यों? क्योंकि वचन देहधारी हो सकता है। New Testament में यही वचन Old Testament में मूसा के पास आ सकता है। वाह, आगे बढ़ते हैं जी। वचन पांच, उसने उसको बाहर ले जाकर, किसने किसको बाहर ले जाकर?
वचन ने। वचन ने अब्राहम को बाहर ले जाकर, क्योंकि उसने क्या कहा, मेरा कोई वारिस नहीं होगा, ये एलियाजर ही मेरा वारिस होगा, मेरे को तो कोई बेटा नहीं है, राइट? लेकिन वचन पांच क्या कहता है? उसने उसको बाहर ले जाकर कहा।
आकाश की ओर दृष्टि कर।
नहीं नहीं नहीं, मेरा क्वेश्चन ये है, किसने किसको बाहर लेकर गया?
वचन ने अब्राहम।
वचन कैसे लेके जा सकता है? इसका मतलब है कि अब्राहम का हाथ पकड़ा होगा किसने? वचन ने।
वचन।
वचन हाथ पकड़ सकता है? ऑफ कोर्स पकड़ सकता है। अगर वो यहां पे रूप ले सकता है, <laughs> बात समझ में आ रही है? अगर वो यहां पे रूप ले सकता है, बाप दादाओं से बात कर सकता है, बाप दादाओं से बात कर सकता है, तो यहां पे उसका हाथ पकड़कर बाहर क्यों नहीं लेके जा सकता? तो वचन पांच में कहता है कि उसने उसको बाहर ले जाके कहा, आकाश की ओर दृष्टि करके तारागण को गिन, क्या तू उनको गिन सकता है? फिर उसने उससे कहा, तेरा वंश ऐसा ही होगा। किसने कहा? वचन ने।
वचन ने।
तो अभी तक यीशु क्या है? एंजल ऑफ द लॉर्ड। यीशु क्या है? पुरुष है। यीशु क्या है? वाचा का प्रभु है। यीशु अभी क्या दिख रहा है हमको? वचन।
वचन।
अभी इसको पढ़ते हैं। छह, उसने यहोवा पर विश्वास किया और यहोवा ने इस बात को लेख, उसके लेखे में धर्मी गिना। इसका मतलब है कि अब्राहम ने वचन पर विश्वास किया। <laughs> सब लोग फोकस करिए, वापस कह रहा हूं और आप लोग भी सुनिएगा। यहां पे कितने यूट्यूब पे? ओके, कम से कम अभी एक हजार के आसपास लोग देख रहे हैं, यहाँ तीन सौ है। मैं वापस कहता हूँ प्लीज फोकस करना, बड़ा गजब की बात आ रही है। और जो जो देख रहे हैं सुन रहे हैं, अपनी तरफ से आप कमेंट में जो डालना डालते जाइएगा, ठीक है ना। मैं वापस कह रहा हूं कि अब्राहम ने विश्वास किया किस पे?
वच वचन।
माइक में बोलना है। एग्जैक्टली। तो जो व्यक्ति वचन पे विश्वास करता है उसको Bible क्या कहती है? कि तू धर्मी है। नीचे लिखा है कि तू धर्मी है। अब रोमियो चार का तीन लिखा है, पवित्र शास्त्र क्या कहता है, पढ़ो।
य, कि इब्राहिम ने परमेश्वर पर विश्वास किया और यह उसके लिए धार्मिकता गिना गया।
ये यह ओके, तो इसका मतलब है कि अब्राहम धर्मी कब बना?
जब विश्वास किया
एग्जैक्टली। विश्वास किस पे किया?
वचन पर।
ओके, क्या ऐसा कोई वचन है Bible में? सबको पूछ रहा हूं कि अगर तुम वचन पर विश्वास करोगे, दूसरे शब्दों में अगर वचन को सुनोगे तो तुम्हारे में विश्वास आएगा। ऐसा कोई वचन है? यह है लिखा है, सो विश्वास सुनने से और सुनना
और सुनना मसीह के वचन से होता है।
किससे आता है विश्वास? वचन से। यहां पे लिखा है कि नहीं लिखा है? <laughs> कितना साफ है जो कि आपको मैं दिखा रहा हूं। मैं फिर से पूछ रहा हूं, क्या अब्राहम धर्मी था? यस। वो धर्मी क्यों था? क्योंकि उसने विश्वास किया। उसने विश्वास किस पे किया? वचन पे किया।
वचन पर
विश्वास कैसे आता है?
सुनने से।
मसीहा के वचन सुनने से।
हम अभी तक पढ़ रहे थे रोमियो दस का सत्रह, हमको लग रहा था कि ओके ये अब आप सोच के देखो इसका कनेक्शन अब्राहम से, क्योंकि अब्राहम कहता है कि मैंने वचन सुना, मुझे हाथ पकड़कर घर के बाहर तारे दिखाने के लिए मुझे वचन लेकर गया, और वचन तारे दिखा सकता है, वचन बात कर सकता है। इब्राहिम ने यीशु को देखा था पहले इसके कि इब्राहिम उत्पन्न हुआ मैं हूं, तो इसका मतलब है कि जिसको तारे दिखाया वचन वो यीशु था। आइए देखते कहां लिखा है, यूहन्ना की किताब उसका आठ का 56 में पढ़ते हैं, तुम्हारा पिता, पढ़ो,
तुम्हारा पिता इब्राहिम मेरा दिन देखने की आशा से बहुत मग्न था और उसने देखा और आनंद किया।
ओके लिखा है उसने देखा, फुल स्टॉप, मतलब रुक जाओ। लिखा है कि उसने देखा और फिर कहता है कि उसने आनंद किया। किसने आनंद किया? अब्राहम ने। किसने आनंद किया?
अब्राहम।
अब्राहम ने। बाप रे, अब्राहम ने मेरा दिन देखना, मेरा दिन मतलब यीशु का दिन देखना चाहा। अब्राहम ने बोला मुझे आपका दिन देखना है। उसने दिखाया, यीशु ने उसको दिखाया। कहां पे दिखाया? यहां पे दिखाया। वचन ने दर्शन दिया था और वचन उससे बात कर रहा था। अब प्रश्न उठता है, जैसे ही यीशु ने यह कहा, शास्त्री फरीसी क्या कह रहे हैं, आइए सुनते हैं। यहूदियों ने उससे कहा,
अब तक तू पचास वर्ष का नहीं, फिर भी तूने इब्राहिम को देखा है।
हाँ एक सेकेंड, क्वेश्चन मार्क है वहां पर, ऑफ कोर्स है।
यस।
तो जितने फेसबुक और यूट्यूब पे सुन रहे हैं, बहुत ध्यान से दे, दे, देखना, मैं आपके बीच में वचन को रखने जा रहा हूं। 58, बहुत ध्यान से देखना। तो श-, यहूदी पूछते हैं, शास्त्री फरीसी पूछते हैं, अच्छा तुमने अब्राहम को कैसे देख लिया, तुम्हारी तो उम्र अभी 33 है, लेकिन उन्होंने 17-18 उम्र ज्यादा बढ़ा दी, बोला 50 के भी नहीं हो एवरेज। आइए सुनते यीशु ने क्या कहा। यीशु ने उनसे कहा,
मैं तुमसे सच सच कहता हूँ कि पहले इसके अब्राहम उत्पन्न हुआ।
पहले की, पहले की, पहले की अब्राहम उत्पन्न हुआ मैं हूं।
पहले इसके
पहले इसके की, पहले इसके की, नहीं पढ़ा आपने, सुन लेना बाद में। पहले इसके की अब्राहम उत्पन्न हुआ मैं हूं। फोकस, मैं हूं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि यीशु अब्राहम के पहले था। अब मेरा क्वेश्चन यह है कि यीशु अब्राहम के पहले कैसे हो सकता है? कैसे हो सकता है? आइए ब-, फिर आपको याद दिला देता हूं। बादाम की गोली खानी पड़ेगी आप लोगों को, क्योंकि वचन एक में लिखा है कि आदि में वचन था, वचन परमेश्वर के साथ था। तो आदि में कौन था? यीशु। अब्राहम से भी पहले कौन था? इस वचन के स्टेटमेंट के हिसाब से कहां गया?
यीशु।
इस स्टेटमेंट के हिसाब से शुरू से कौन था? यीशु।
यीशु।
तो यीशु यहां पे झूठ बोल रहा है कि सच कह रहा है? सच कह रहा है। उसने कहा कि मैं तुमसे सच सच कहता हूं कि पहले इसके कि अब्राहम उत्पन्न हुआ मैं हूं। तुम 50 साल की क्या बात कर रहे हो? 50,000 साल की बात करो, 50 करोड़ साल की बात करो, बिलियन ट्रिलियन की बात करो, क्योंकि मैं अनादिकाल से हूं। वाह, आप लोग ताली बजाना भी भूल गए शायद। <laughs> सब ऊपर से जा रहा है। बात समझ में आ रहा है?
See. <laughs> अब लास्ट पार्ट पे आ गया हूं और मुझे पता है कि दस बज के गए, लेकिन मैं इसको यहां रोक नहीं सकता क्योंकि गजब की बातें यहां पर हो रही हैं। एक व्यक्ति है जिसका नाम है जरमाया, यर्मिया। वो एक प्रॉफिट था जिसको कहते हैं माइनर, मेजर प्रॉफिट में से एक। इस व्यक्ति ने भी यीशु को देखा था। शौक आइए रखता हूं, यर्मिया एक का चार से, पहला अध्याय चार का पांच से पढ़िए।
तब यहोवा का यह वचन मेरे पास पहुंचा।
एक सेकंड, क्या पहुंचा?
वचन,
वचन। तो इसके पास क्या पहुंचा था? अब्राहम के पास वचन।
वचन, वचन।
यहां पे क्या पहुंच रहा है? वचन। आइए सुनते हैं वचन पांच,
गर्भ में रचने ही से पहले ही मैंने तुझ पर,
फिर से पढ़ो और आराम से पढ़ो, फोकस करके पढ़ो।
गर्भ में रचने से पहले ही मैंने तुझ पर चित्त लगाया और उत्पन्न होने से पहले ही मैंने तुझे आशीष किया, अभिषेक किया।
चित्त लगाया, अभिषेक किया, और मैंने तुझे जातियों का भविष्यवक्ता ठहराया। तो दर्शन कौन दे रहा है? बात कौन कर रहा है? बातें भविष्य की कौन बता रहा है? वचन। आपको अगर थोड़ा सा याद होगा, यूहन्ना की किताब उसका एक का तीन में आइए पढ़ते हैं, लिखा है कि वचन मेरे पास पहुंचा, और वचन पांच कहता है कि घर में रचने से पहले, गर्भ में रचने से पहले मैंने तुझ पर चित्त लगाया। यिर्मयाह एक का तीन, जल्दी पढ़ेंगे, अब माफ करना, जॉन का एक का तीन, the book of John one three. जी
सब कुछ उसी के द्वारा उत्पन्न हुआ,
एक सेकंड, उसी के द्वारा पे जोर डाल दीजिए,
सब कुछ उसी के द्वारा उत्पन्न हुआ और जो कुछ उत्पन्न हुआ है उसमें से कोई भी वस्तु उसके बिना उत्पन्न न हुई।
उसके बिना, उसके बिना उत्पन्न नहीं हुए। तो ये उसके कौन है?
यीशु,
यीशु, वचन। क्योंकि कॉन्टेक्स्ट में एक अध्याय का यूहन्ना एक एक का तीन तक में यीशु वचन। तो फिर गर्भ में यिर्मयाह को किसने रचा? वचन, यानी कि यीशु ने। ओके ना अभी इसको पढ़ते हैं पंद्रह का सोलह, तुमने मुझे,
तुमने मुझे नहीं चुना परंतु मैंने तुम्हें चुना है और तुम्हें ठहराया ताकि
ओके, तो नीचे यिर्मयाह को क्या कहता है? ठहराया है। यीशु क्या कहता है? मैंने तुम्हें ठहराया है। आप देख रहे हैं कितना सिमिलर है। आगे पढ़ो, ताकि तुम जाकर,
ताकि तुम जाकर फल लाओ और तुम्हारा फल बना रहे।
इसका मतलब यह है कि यिर्मयाह को जो लैंग्वेज में बात हो रही है वही लैंग्वेज में आपको यूहन्ना पंद्रह सोलह में भी मिल जाएगा। तुमने मुझे नहीं चुना, मैंने तुमको चुना है। तूने मुझे नहीं चुना यिर्मयाह, मैंने तुझे गर्भ में से चुना है। आप, आप वचन पढ़ लीजिए, आप दोनों सामने रखा है। गर्भ में रचने से पहले चित्त लगाया, चित्त। यहां तक ठीक है। अब यशायाह 45, 45 का सेवन क्या कहता है? देखो, मैं उजियाले का बनाने वाला।
और अंधियारे का सृजनहार हूँ, मैं शांति का दाता और विपत्ति को रचता हूँ।
एक सेकेंड, ब्रैकेट में क्या है? आइजाया नाइन सिक्स मत पढ़ो, लिखा है शांति का दाता। यीशु को क्या कहा है? शांति का राजकुमार।
वाह, <laughs> विपत्ति को रचता हूं। और यीशु ने क्या कहा था? मुझे अधिकार मिला है, मैं देता हूं और मैं लेता हूं, मैं अपनी फूंक से मार डालता हूं, मैं विपत्ति को रचता हूं, मैं यहोवा ही इन सब का करता हूं।
लेता हूँ।
और यहां पे क्या कहता है? मैं तुझे चुनता हूं। अब आप देख सकते हैं यहां पे, ओके ना मैं चाहता हूं कि वचन इसको पढ़िए। सब कुछ उसी के द्वारा उत्पन्न हुआ, जो कुछ उत्पन्न हुआ उसमें से कोई भी वस्तु उसके बिना उत्पन्न ना हुई।
सब कुछ उस बिना उत्पन्न न
और ये उत्पन्न करने वाला, सब कुछ बनाने वाला का नाम क्या है? प्रकाशित वाक्य उन्नीस का तेरह कहता है उसका नाम परमेश्वर का वचन है। तो दोस्तों, यीशु का नाम क्या है?
वचन।
वचन। आदि में क्या था?
वचन।
और सब कुछ को कौन बनाता है, चलाता है? वचन। दर्शन कौन दे रहा है? अब्राहम को वचन। ना यिर्मयाह की किताब एक का छह को कंटिन्यू करेंगे। लिखा है कि तब मैंने कहा, हाय प्रभु यहोवा देख, मैं तो बोलना ही नहीं जानता क्योंकि मैं लड़का ही हूं। परंतु यहोवा ने मुझसे कहा, मत कह कि मैं लड़का हूं, क्योंकि जिस किसी के पास मैं तुझे भेजूं वहां तू जाएगा और जो कुछ मैं तुझे आज्ञा दूं वही तू कहेगा। आठ पढ़ना है, लिखता है तू उनके मुख को देखकर मत डर, क्योंकि तुझे छुड़ाने के लिए मैं तेरे साथ हूं। यहोवा की ये वाणी है। अब इसको ऐसा बात करते करते वचन नौ को माइक नजदीक रख के पढ़ना होगा। वचन नौ को पढ़िए, लिखता है तब
तब यहोवा ने हाथ बढ़ाकर मेरे मुंह को छुआ और यहोवा ने मुझसे कहा, देख मैंने अपने वचन तेरे मुंह में डाल दिए हैं।
अरे बाप रे, आज हमारे अंदर कौन है? यीशु। हम किसको स्वीकार करते हैं? यीशु। और यहोवा क्या कर रहा है? हमारे अंदर क्या डाल रहा है? वचन।
वचन।
आदि में वचन था और यही वचन था। तो वचन बात कर सकता है? ऑफ कोर्स बात कर सकता है।
यस।
वचन अब्राहम का हाथ पकड़ के बाहर ले जा सकता है?
यस।
ऑफ कोर्स ले जा सकता है। इसका प्रूफ अभी दूंगा मैं, लेकिन मैं चाहता हूं कि एक व्यक्ति से और मिलाऊं, <laughs> लेकिन आज मेरे साथ बर्दाश्त करिए। सैमुअल एंड Jesus. तो सैमुअल भी यीशु को मिल चुका है। शौक ऑफ कोर्स मैं जानता हूं। आइए पढ़ते पहला सैमुअल तीन का एक। लिखा है कि वो बालक
शमूएल एली के सामने यहोवा की सेवा टहल करता था और उन दिनों में यहोवा का वचन दुर्लभ था और दर्शन कम मिलता था।
ओके, तो दुर्लभ क्या था?
वचन।
<laughs> वचन जल्दी बोलना था। दुर्लभ क्या है? वचन। इसका मतलब है कि लोगों को किसका दर्शन नहीं मिलता था?
वचन का दर्शन।
सही। और जिसके पास में वचन नहीं है उसके पास में विश्वास नहीं है। तो जिसके पास में वचन है उसके पास में विश्वास है।
विश्वास है।
अगर दोनों भी जिसके पास नहीं है वो परमेश्वर के साथ में कैसे चल सकता है?
सीधा कनेक्शन। तो वचन दुर्लभ हो गया था। आगे,
और उस समय ऐसा हुआ कि एली की आंखें तो धुंधली होने लगी थी और उसने न सूझ पड़ता था और उसे न सूझ पड़ता था।
उसे ना सूझ पड़ता था जब वह अपने स्थान में ले, लेटा हुआ था।
स्थान में लेटा हुआ।
अब पढ़ो, और परमेश्वर का दीपक,
और परमेश्वर का दीपक अब तक बुझा नहीं था और शमूएल यहोवा के मंदिर में जहां परमेश्वर का संदूक था लेटा था।
हाँ आगे, ओके, वचन चार, तब यहोवा ने,
तब यहोवा ने शमूएल को पुकारा और उसने कहा, क्या आज्ञा?
ओके, तो इसका मतलब यह है कि सैमुअल अभी तक परमेश्वर के वचन की आवाज उसने नहीं सुना था। यह फर्स्ट टाइम है वो परमेश्वर की आवाज को सुनता था। बट इसको कहकर मैं चाहता हूं कि जितने लोग अभी देख रहे हैं आपका ध्यान एक तरफ लेकर जाओ। सैमुअल कहां था? मंदिर में। सैमुअल कहां बड़ा हो रहा था? मंदिर में। सैमुअल जवान कहां पर हुआ? मंदिर में। सैमुअल सेवक कहां का बना? मंदिर का। उसका बचपना किसके बीच में बीच बीता? मंदिर में। किस किताब के आसपास में वो रहता था? तोरा, तनाख, या ठीक है, उसके आसपास में बातें किसकी होती थी? परमेश्वर यहोवा की। किस किस की बात की चर्चा करता होगा? अब्राहम से लेकर सैमुअल के तक की। उसके बावजूद ये परमेश्वर कौन है इसको नहीं मालूम। तो इसको कैसे कहेंगे? आज आपके पास चर्च तो है, आप पास्टर भी हो सकते हैं, आप याजक भी हो सकते हैं, आप वर्शिपर भी हो सकते हैं, लेकिन जब तक परमेश्वर का वचन का दर्शन, वचन का प्रकाशन नहीं मिलेगा, आपका जीवन डब्बा है। आइए सुनते क्या हुआ, पढ़िए, लिखा वचन पांच। तब
तब उसने एली के पास दौड़कर कहा, क्या आज्ञा? तूने तो मुझे पुकारा है। वह बोला, मैंने नहीं पुकारा। फिर जा लेट रहा, फिर जा लेट रहा। तो वह जाकर लेट गया।
<laughs> सैमुअल को अभी तक आवाज पहचान नहीं आई है। आइए बताता हूं आगे, वचन छह। तब
तब यहोवा ने फिर पुकार के कहा, हे शमूएल। शमूएल उठकर एली के पास गया और कहा, क्या आज्ञा? तूने तो मुझे पुकारा है। उसने कहा, हे मेरे
उसने कहा, हे मेरे बेटे, मैंने नहीं पुकारा, फिर जा लेटे रहा। इसका मतलब यह हुआ कि दूसरी बार भी यही हुआ जो कि उसने नहीं पहचाना। आप वचन सात, उस समय तक तो आपको पढ़ना है,
उस समय तक तो शमूएल यहोवा को नहीं पहचानता था।
रिपीट करो।
उस समय तक तो शमूएल यहोवा को नहीं पहचानता था।
अब क्वेश्चन है क्यों
पहली बार आवाज, क्योंकि उसने पहली बार आवाज सुनी।
अब तक यहोवा को सैमुअल नहीं पहचानता था? इसके नीचे ही लिखा है, और ना तो यहोवा का वचन ही उस पर प्रकट हुआ। तो इसको क्या कहेंगे कि जब तक वचन प्रकट नहीं होगा किसी पे, तब तक कोई भी यहोवा को नहीं पहचान पाएगा।
नहीं पहचानेंगे।
कैसा लग रहा है? सी तो इंपॉर्टेंट क्या है? वचन। और वचन कौन है?
यीशु।
Old Testament में भी फेमस कौन है? यानी कि इंपॉर्टेंट कौन था? यीशु, वचन। और पूरे के पूरे Bible में, Old Testament में जेनेसिस टू मलाकाई, उत्पत्ति से मलाकी तक आपको जितनी बार भी मिलने को पड़ेगा ना, या पढ़ने को मिलेगा यहोवा का वचन, यहोवा का वचन, यहोवा का वचन, तो समझ जाना कि वो यूहन्ना एक एक है। आदि में वचन था, आदि में वचन था। तो सैमुअल नहीं पहचान पा रहा है क्योंकि यहोवा का वचन उस पर प्रकट नहीं हुआ था। वचन बीस, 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 तीन का बीस।
और दान से बेर्शेबा तक के रहने वाले सारे इस्राएलियों ने जान लिया कि शमूएल यहोवा का नबी होने के लिए नियुक्त किया गया।
ओके, तो इसका मतलब यह है कि ऊपर लिखा है कि यहोवा को नहीं पहचानता, लेकिन वचन बीस कहता है कि सबको पता चल गया कि ये यहोवा का नबी है। अब इसके बीच में हुआ क्या, आइए पढ़ते हैं। वचन इक्कीस कहता है कि यहोवा ने शीलो में, एक सेकंड, दर्शन दिया।
फिर दर्शन दिया।
किसका सुनते हैं? यहोवा ने अपने आप को शीलो में सैमुअल पर अपने वचन के द्वारा प्रकट किया। ओ ओ ओ ओ <laughs> किसके द्वारा प्रकट किया?
वचन के द्वारा।
तब जाकर वो फेमस हो गया। तो आज जरूरी क्या है?
वचन।
सी, इसलिए पौलुस क्या कहता है कुलुस्सियों तीन सोलह में कहता है जितना हो सकता है अपने मन में वचन भरो, वचन भरो, वचन भरो। <clears throat> जिस जिसके पास ये Bible है, अगर आप इसको नहीं पढ़ते और पवित्र आत्मा से इसका प्रकाशन नहीं मांगते, आपसे गरीब व्यक्ति इस पृथ्वी पर कोई नहीं है जिसके पास खजाना तो है लेकिन उसको खाना नहीं आता। अच्छा है नहीं, खजाना है खाना नहीं आता। दोस्तों अब ये वाला लास्ट है, मैं चाहता हूं कि इसको रखूं और आपको समझाऊं। भजन संहिता 103 का 19 पढ़िए।
यहोवा अपना सिंहासन स्वर्ग में स्थिर किया है और उसका राज्य पूरी सृष्टि पर है।
यहोवा ने तो हाँ ओके, तो परमेश्वर का सिंहासन कहाँ है? स्वर्ग में, और उसका राज्य पूरी सृष्टि में फैला हुआ है।
सृष्टि।
वचन 20, हे यहोवा, हाँ।
हे यहोवा के दूतों, तुम जो बड़े वीर हो और उसके वचन के मानने से उसका पूरा करते हो, उसको धन्य कहो।
हाँ। हाँ। ओके, तो जिसको जो वचन को मानता है वो परमेश्वर को धन्य कहेगा। 21,
हे यहोवा की सारी सेनाओं, हे उसके टहलुओं, तुम जो उसकी इच्छा पूरी करते हो उसको धन्य कहो।
ओके, तो इसका मतलब है कि अभी तक हमको यह पता चल रहा है कि यहोवा को धन्य कहो, यहोवा को धन्य कहो, वचन के मानने वाले। लेकिन मैं आपको फिर कहूंगा कि हिंदी में गड़बड़ है।
अब इसको इंग्लिश में पढ़ते हैं, पढ़िए King James version, New King James version, मैंने दोनों रखा है, तो पहले ऊपर से पढ़िए।
The Lord had prepared his throne in the heavens, and his kingdom ruled over all.
Okay, तो ये हो गया ऊपर वाला, अभी नीचे पढ़ते हैं, मतलब परमेश्वर ऊपर है, अभी नीचे क्या हो रहा है जी?
The Lord has established his throne in heaven, and his kingdom rules over all.
नहीं नहीं नहीं, ये नीचे वाला, ये वाला, ये वाला,
New KJV. Bless,
bless the Lord.
bless the Lord, ye his angels that excel in strength, that do his commandments, hearkening into the voice of his word.
Okay, तो इसका मतलब क्या लिखा है यहां पर कि वचन को आवाज है, voice of his word, तो मतलब वचन को आवाज है।
His word.
इधर देख लीजिएगा, वर्ड हैज अ वॉइस, वचन को आवाज है। अब इसको समझिए जल्दी से, एक सेकंड रुक जाओ। वर्ड हैज अ वॉइस, तो जो वचन को सुन रहे थे वो आवाज को फॉलो कर रहे थे। तो इसका मतलब है कि Jesus ने Old Testament में एज अ वॉइस बात की है। तब तो लिखा है ना कि आदि में परमेश्वर ने बाप दादाओं से बातें की, वो सुनते थे क्योंकि वचन को आवाज है। लेकिन वही वचन अब क्या हो गया था 2000 साल पहले फ्लैश में आ गया, देहधारी हो गया। अब इसको समझिए, ये लास्ट पार्ट है, लिखा है दो, ओके, दूसरा तिमोथी दो का पांच है ये, एनीवे इसको मैं बाद में कर दूंगा। दूसरा तिमोथी दो का पांच, second Timothy chapter two verse five है, क्योंकि परमेश्वर एक ही है।
और परमेश्वर और मनुष्य के बीच में भी एक ही बिचवई है, अर्थात मसीह यीशु जो मनुष्य है।
ओके, तो इसका मतलब है कि चाहे वो Old Testament, बहुत पावरफुल लाइन बोलने जा रहा हूं, ध्यान से सुनना, जो Old Testament के लोग हैं अगर उनको परमेश्वर को समझना है तो एक बिछवाई को बीच में आना होगा। अगर New Testament के लोगों को यानी कि कलीसिया को अगर परमेश्वर को समझना है तो यही बिछवाई को फिर बीच में आना पड़ेगा, जिसको इंग्लिश में कहते हैं मीडिएटर। और ये मीडिएटर कौन है? यीशु।
यीशु।
यीशु। वाह, तो इसका मतलब है कि जो वचन आपने पढ़ा था यूहन्ना की किताब उसका एक का अठारह उन्नीस, अगर मैं गलत नहीं हूं, लिखा है कि यीशु के बगैर कोई परमेश्वर को प्रकट नहीं कर सकता। तो यीशु ने परमेश्वर को, जिसको किसी ने कभी नहीं देखा, उसी ने उसको प्रकट किया है। तो परमेश्वर को कोई नहीं पहचान सकता जो एक ही परमेश्वर है, ट्रायून गॉड। अगर उसको समझना है तो उसको समझने के लिए आपके पास में यीशु होना जरूरी है।
आमीन।
तो लिखा है कि एक ही बिछुआई है, अर्थात यीशु मसीह जो मनुष्य है। तब जाकर मैंने लिखा है कि पुराने नियम में अगर किसी को भी समझना था कि कौन है परमेश्वर, तो यीशु ही समझाता था वचन के रूप में।
Old Testament में वचन के रूप में, New Testament में खुद यीशु। और यीशु ने क्या कहा? मुझे बहुत कुछ बोलना है लेकिन तुम नहीं समझोगे वचन, लेकिन एक आएगा मेरे वचन से तुमको सिखाएगा और वो मेरी तरह होगा। कहता है कि वो मेरी तरह एक आएगा। तो मैं आपको फिर पूछ रहा हूं, क्या ये टोटल स्टडी में चैप्टर सॉरी एपिसोड नंबर सिक्स तक में क्या ट्रायून गॉड Old Testament से रिवील हुआ? यस और नो? हुआ।
यस।